गाय के दूध के साथ उसके गोबर का भी बड़ा महत्व है। डेयरी से निकलने वाले गोबर से ईंधन बनाने के लिए इन्होंने गोबर गैस प्लांट भी लगा रखा है।
इनके गोबर को यूज़ करने के लिए मैंने बायोगैस का प्लांट लगाया है कि गोबर से बायोगैस जनरेट की जाएगी और बायोगैस को जो है वो सीएनजी में कन्वर्ट करके और इस प्लांट को, पूरे डेयरी फार्म को उस बायोगैस से ही चलाया जाएगा। इन, ये गायें जो हैं उस, इस प्लांट को चलाएँगी। तो उससे सीएनजी कन्वर्ट करके तो इस प्लांट डेयरी फार्म को जो है वो रन किया जाएगा और गो गौमूत्र के लिए और यहाँ की किचन के लिए, रसोई के लिए वो बायोगैस से जो है वो इनका खाना तैयार होगा और गौमूत्र का प्लांट चलेगा। और मेरा तो सरकार से निवेदन ये है कि अगर सरकार इसमें सहयोग करती है तो हम इस गांव को और इसके आसपास के गांवों को एलपीजी और इलेक्ट्रिसिटी फ्री कर देंगे, क्योंकि इतना बड़ा प्लांट है तो जो सीएनजी जनरेट होगी और अगर गवर्नमेंट जो है वो हमारा सहयोग करके और इसके पूरे गांव में, जैसे दिल्ली एंड बॉम्बे में एलपीजी सिलेंडर्स नहीं आते, गैस पाइपलाइन बिछी हुई है, वैसे ही पाइपलाइन बिछवाई और वाल ऑन किया और अपना खाना बना लिया उन्होंने, तो एलपीजी की जो है वो बचत होगी, वो कहीं दूसरी जगह काम में आएगी। और जो लाइट है गांव के अंदर वो 24 आवर्स लाइट जो है वो इस बायोगैस से हम लोग इसको दे सकते हैं। और इसका जो गौमूत्र है, गौमूत्र का उपयोग तो गौमूत्र का अर्क बनाने के लिए हम लोग यहाँ पे यूनिट बन लगा रहे हैं, जो सितंबर फर्स्ट वीक से जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो गौमूत्र पूरा का पूरा गौमूत्र जो है वो मॉर्निंग का गौमूत्र मेडिसिनल पर्पज़ से काम में आएगा और दिन का जो गौमूत्र होगा उससे गोनाइल बना के फिनाइल की जगह हम लोग जो है उसको रिप्लेस करेंगे गोनाइल से, और लोगों में जो है एक जागरूकता ला के कि किसी किस तरह से हम लोग हमारी देसी गायों को बचा सकें। तो बायोगैस से सी सी एन जी बना ली तो वो सी एन जी काम में आ गया और उसका जो कंपोस्ट बनेगा, जो गोबर बचा, उससे वर्मी कंपोस्ट बना के आसपास के पूरे एरिया को जो है पूरा का पूरा पेस्टिसाइड फ्री करने का मेरा उद्देश्य है और उसी काम में मैं लगा हुआ हूँ।